जहां एक तरफ इसराइल हमास का साथ देने वाले इरान के पीछे हाथ धोकर पड़ गया है वहीं अब इरान भी इसराइल के हमलों का मुहतोर जवाब देने पर उतार हो गया है हालانکہ ایران نے इसराईल को डराने के लिए मिसाईलों का इस्तिमाल तो पहले भी किया लेकिन अब इरान ने इसराईल को सीधे सीधे धमकी दे डाली है इरानी सेना का एक खतरनाक ट्वीट सामने आया है इसे लेकर इसराईली सेना भी सतर्क हो गई है इरानी सेना ने इस पश्ट तोर पर इसराइल पर बहुत जल्द पलट पार की धमकी दी है इरानी मिलिटरी के इस धमकी भरे ट्वीट से एक दिन पहले ही इसराइल के खलाफ उसकी युद्ध की तस्वीरे भी सामने आई है जिसमें वह अपनी बैलिस्टिक मिसाइलों और फाइटर जेटों का रिहरसल करते दिख रही है लेकिन अब इरानी मिलिटरी के एक ट्वीट से पूरे मध्यपूर्व में ये तहल का मच गया है इरानी सेना ने एक्सपर शेयर इस पोस्ट में कहा तुम्हें बहुत जल देखेंगे बता दे कि इरान ने अपने इस पोस्ट में किसी देश का नाम नहीं लिया है लेकिन इरान का इशारा बिलकुल साफ है कि उसका ये पोस्ट सीधे तोर पर इसराइल के लिए ही है क्योंकि हाल के दिनों में इस्राइल ने इरान पर ताबर तोड हमले किये हैं जुनके जवाब में राणी सेना ने हमास और हिजबुला के समर्थन में इस्राइल के तेल अवीव पर एक अक्टूबर को 180 मिसायलों से 17 हमला किया था हलंकि इसराइल ने दावा किया कि इस दोरान उसका कोई बड़ा नुकसान नहीं हुगा इसके बाद इसराइली प्रधान मंत्री बेंजा में नेतन याहू ने इरान को कहा था कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दी है इसके लिए इरान को खामियाजा भुगतना पड़ेगा बाद में इसराइली सेना ने 26 अक्टूबर को इरान पर 100 फाइटर जेट से एक साथ बड़ा हमला किया लेकिन अब इरान ने अपने स्ट्वीट में लिखा है कि ये हमारी सत्य प्रतिक गया है यानि तुमको बहुत जल देखेंगे